डिवाइस एन्रोल करने से पहले हमें एक यूजर अकाॉंट बनाना होगा, या उस एंपलोई के लिए एक यूजर अकाउंट होना चाहिए, जिसके थूँ वो अपने डिवाइस को एन्रोल कर पाएगा. तो वो account हम कैसे बना सकते हैं, Intune license कैसे दे सकते हैं, उसके लिए हमें जाना पड़ेगा दूसरे portal में अब Intune portal को हमें अगर access करना है तो हमें जाना पड़ता है portal.azure.com पे लेकिन अगर हमें user को manage करना है तो हमें जाना पड़ेगा portal.office.com में यह बिलकुल वैसा है जैसे हम active directory में active directory domain services में जाते हैं, users and groups को manage करते हैं तो एक नया tab open करते हैं और नए tab के अंदर हमने टाइप करना है portal.office.com तो जैसे हमें इसमें अटर करूँगा, यह मुझे एक नए page पे ले चाहेगा और यहाँ पर मुझे क्लिक करना है admin पर अब यह एक admin portal है users and groups के लिए, okay this is the basic one तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं user active users यहाँ directly इसी dashboard से add user भी click कर सकते हैं तो let's click here, यह हमारा shortcut है, तो यहाँ पर कुछ भी एक नाम ले लेते हैं, abc, abc and abc at indians in china.com अब यहाँ पर दो options है, auto generate password, कोई भी एक random generate हो जाएगा और उसके बाद आप खुद भी एक password बना सकते हो, so यह demo है, इसके लिए मैं एक password खुदी बना दूँगा ओके यह strong है, and of course यह demo है, तो मैं नहीं चाहता कि next मैं मुझे दुबारा से यह password change करने को बोले, लेकिन real world scenario में, make sure that this option is checked in, ताकि next time जब आप उसको एक random password दोगे, जो auto generated होगा, जब वो next time उससे use करेगा, तो उस user को दुबारा बोलेगा, अपना password reset करने के लिए, ताकि admin को भी वो password ना पता हो, तो इस demo के लिए मैं इस चीज़ को uncheck कर दूँगा, next, अब यहाँ पर आता है Intune का license, अब यहाँ पर already Intune का license चेक दीन है, तो मुझे इसका ख्याल रखना है कि यह Intune का license होना चाहिए उस user के पास, alright, मैं नहीं चाहता हूँ, उस user के पास कोई भी admin access हो, और profile info, that's okay, यह demo है, next, so यह है सारी की सारी information, कि user का नाम है ABC, उसका ID है ABC at indiansinchina.onmicrosoft.com, चाहिना इसकी location है, licenses Intune है, apps Microsoft Intune है, तो सिर्फ finish adding पर हमने क्लिक करना है, तो इसका मतलब हमारा user अब add हो चुका है, जब भी user अपना account या अपना device access करेगा, उस case में उसे ये वाला username और ये वाला password यूज करना है, अब चलते हैं हमारे android device की तरफ, जिसके अंदर हम उस device को enroll करेंगे,